आज की क्लास में हम लोग Gerschgorin थ्योरम पर न्यूमेरिकल देखेंगे। यहाँ पर ये जो मैट्रिक्स दिया हुआ है ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है और आपको बताना है कि जो है एक eigen value minus lambda two होगा और उसकी जो रेडियस होगी plus minus zero point zero three होगा। मतलब एक जो लैम्डा आएगा वो minus two plus minus zero point zero three के बीच लाई करेगा। ठीक है, इसको और समझिए। और ये कह रहा, आगे ये कह रहा कि d alpha A d alpha inverse निकालिए, और जो अभी आपका लैम्डा आया था, मतलब ऐसे समझिए, जीरो हो गया, माइनस वन हो गया, माइनस टू हो गया। तो इसका ये मतलब है कि लैम्डा की वैल्यू हो गई माइनस टू से, और फिर ऐसे एक सर्कल बना लीजिए बहुत छोटा सा। तो ये जो आर हो गया ये कितना हो गया, बहुत छोटा बना देंगे तो समझ में नहीं आएगा, प्लस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री। तो मतलब ये अगर इसमें ऐड करोगे माइनस में और इसमें इधर माइनस जाओगे तो इतने इतनी रेंज में ये पूरा ये ये वेरी करेगा। मतलब लैम्डा मिनिमम कितना हो गया, lambda one minus two minus point zero three, और इधर हो गया minus two plus point zero three. अब इसको निकालिए कैलकुलेटर से, minus two plus point zero three, ये आ गया minus one point nine seven, और ये आ गया आपका two point zero three, sorry minus रहेगा, एक minute, minus two point zero three. मतलब समझ में आ गया कि ये अगर ये एक रूट निकलेगा तो ये रूट वेरी करेगा minus two plus zero point zero three minus two minus zero point zero three. तो ये आपका फाइनल जो रूट की वैल्यू, लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी, ये आ जाएगी। तो लैम्डा लाई करेगा minus two point zero three to minus one point nine seven, इसके बीच लाई करेगा। समझ में आ गया? इस इस इत, इतनी लाइन का ये मतलब हुआ, इतनी लाइन का। तो ये हमें प्रूव करना है। और फिर इसी जो जो लाई कर रहा है ये, इसी को बदल के अब हमें ले जाना है इस पे। समझ में आ गया? इसी को बदल के अब नए नए वैल्यू पे ले जाना है। तो आगे देखते हैं कैसे होगा।
अब देखिए ये हमारा मैट्रिक्स हो गया। तो इसको लगाने का तरीका ये है, आप पहले डायगोनल देख लीजिए क्या क्या है, एक, माइनस दो और तीन इसके डायगोनल एलिमेंट है। तो पहला जो रूट होगा वो इस तरह से लिखा जाएगा, लैम्डा माइनस वन का mod less than or equal to, बाकी क्या बचे इनको जोड़ लीजिए, इनको जोड़ेंगे क्या आएगा, इसको इसको मॉड करके जोड़िए तो ये आ गया ये। ऐसे इसके लिए बाकी क्या कॉलम, इस रो में क्या क्या बच रहे हैं, ये बच रहे हैं और ये बच रहे हैं, तो ये हो गया ये। ऐसे तीसरे के लिए ये थ्री है, इसके लिए ये इनको और इनको मॉड लेके जोड़िए तो ये आ गया। और सिंप्लीफाई करिए तो ये इक्वेशन आ गई। बाकी इनके ऊपर क्या लिखा हुआ है इसको भी जरा देख लिया जाए। इसका मतलब ये हुआ, अगर इस लाइन पे अगर रिप्रेजेंट कर रहे हो, इसको जीरो कर रहे हो, इसको एक कर रहे हो, इसको दो करो, इसको तीन करो, इसको माइनस एक यहाँ बना लीजिए, माइनस दो और माइनस तीन, तो एक रूट जो होगा ये वन, वन कहाँ गया यहाँ, और उसका रेडियस जो होगा जीरो पॉइंट जीरो टू, इस तरह से। मतलब मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी उसकी, इस रूट की, इसके रिस्पेक्ट में देखिए सॉल्व करिए तो ये वाली इक्वेशन आ रही है। समझ में आ गया? इसका मतलब एक रूट जो होगा one plus minus zero point zero two इस तरह होगा। दूसरा रूट माइनस टू पे जाइए और उसमें कितना ऐड करिए, जीरो पॉइंट जीरो थ्री। देखिए मैं सर्कल थोड़ा बड़ा बना रहा हूं, अदरवाइज बहुत छोटा हो जाएगा। तो ये हो जाएगा minus two plus minus zero point zero three. ऐसे तीसरे केस में आ जाइए, थ्री, थ्री किधर है, इधर, इसमें कितना आ रहा है, बहुत बड़ा बन गया, Three plus minus zero point zero three. इस बात का ये मतलब हुआ, मतलब एक रूट लाई करेगा जो वन, उसका सेंटर होगा वन, तो वही डी वन मतलब एक सर्कल समझ लीजिए, सेंटर्ड एट वन रेडियस ये, दूसरा D two centred at minus two, radius हो गया जीरो पॉइंट जीरो थ्री, तीसरा सेंटर्ड एट थ्री रेडियस कितना हो गया, इनको इनको ऐड कर लीजिए मॉड लेके। तो इस बात का ये मतलब हुआ, समझ में आ गया। देखिए चूंकि यहां सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ये मैट्रिक्स चूंकि सिमेट्रिक है, ठीक है, तो इसको हम इस वे में सॉल्व करते हैं। यहां तक आ गया, इसको सिंप्लीफाई करिए तो ये आ गया। देखो सर्कल ना बना करके हमने एक इस तरह डायग्राम बनाया है कि मतलब एक रेंज दिखा दी, यहां से यहां के बीच, यहां से यहां के बीच, यहां से यहां के बीच, ठीक है, जिसका सेंटर माइनस दो है, maximum value minimum value, centre एक है, मैक्सिमम वैल्यू इधर, मिनिमम वैल्यू इधर, सेंटर थ्री है, मैक्सिमम वैल्यू मिनिमम वैल्यू इधर। वही चीज यहां इस फॉर्म में दिखाया गया है। तो अब आगे क्या हुआ, फ्रॉम द फिगर, इस फिगर से आपका क्या क्लियर है कि एक जो है eigen value minus lambda two plus minus zero point, यहां गलत लिखा हुआ है, जीरो थ्री आएगा, जीरो पॉइंट जीरो थ्री ये वाला। इस बात को अगर देखा जाए तो क्या मिल रहा है, एक रूट जो है लैम्डा, एक आइगन वैल्यू की वैल्यू होगी minus two plus minus zero point zero three, इस रेंज में लाई करेगा, समझ गए। तो ये प्रूव करने का मेथड हो गया ये। यहां से भी देखिए, यहां से भी क्लियर है। तो इस तरह से हम लोग आधा पोर्शन क्वेश्चन का सॉल्व कर चुके हैं। आगे आइए, अब हमें जो लैम्डा की ये वाली वैल्यू है इसको बदल के ये करना है, समझ में आ गया, इस लैम्डा की वैल्यू को बदल के ये करना है। तो इसका सेंटर क्या है, माइनस टू। अब देखिए माइनस टू इस वाली पोजीशन पे थी ना, तो अब देखिए कैसे किया जाएगा। तो यहां ले लेंगे हम अल्फा, इस तरह से मैट्रिक्स से जूम करते हैं, D alpha A D alpha inverse.
इस वाली पोजीशन के आइगन वैल्यू को हमें चेंज करना है, इसलिए यहाँ हमने अल्फा ले लिया। तो ये पूरा आपको एक्सप्रेशन लिखना है। अब देखिए डी अल्फा इनवर्स यहाँ वन बाई अल्फा आ जाएगा। अब इस एक्सप्रेशन को पूरा सॉल्व करिए, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन है और कुछ नहीं है। जब आप सॉल्व कर लोगे तो ये आ जाएगा। फिर सेम आपको एक्सप्रेशन लिखना है, लैम्डा माइनस वन का मॉड, ये कितना होगा, इनको इनको ऐड कर लीजिए मॉड करके, तो ये आ गया। ऐसे लैम्डा प्लस टू, बाकी बचा क्या, ये और ये, मतलब रो वाइज चल रहा है, ये रो का हो गया, ये इस रो के लिए इनको इनको ऐड करिए, ये आ गया। ऐसे लैम्डा माइनस थ्री क्या बचा, ये और ये, इनका मॉड लेके ऐड करिए ये। अब क्या करना है, और सिंप्लीफाई करिए तो ये आ गया आपका। अब देखिए हमारा टारगेट क्या था, ये वाली इक्वेशन ना, क्यों, क्योंकि हमें जो रूट चेंज करना है lambda equal to minus two plus minus वाला चेंज करना है क्वेश्चन के हिसाब से, ये माइनस टू वाला जो रूट है वो चेंज करना है, मतलब जिसका सेंटर माइनस टू है, तो इस वाले में सेंटर माइनस टू है ना, तो इस इक्वेशन को देखिए, ये वाला, इसको कितना बदलना है, इसको करना है ये। इसका मतलब अल्फा की वैल्यू इस इस दोनों इक्वेशन को देखी जाए तो यहाँ से अल्फा की वैल्यू निकल आएगी। अल्फा की वैल्यू ये होगा तो लैम्डा यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगा, समझ रहे हो, minus two plus minus zero point zero three alpha है ये, इसको ये बनाना है तो अल्फा की वैल्यू ये आपको रखनी पड़ेगी इस एक्सप्रेशन में, तो उसको रख दीजिए, तो इक्वेशन नंबर नाइन में रखिए। बाकी चूंकि इसी पे हमें कंडीशन चलानी है ना, तो हमने अल्फा रख दिया। बाकी और इक्वेशंस की आइगन वैल्यू पे क्या फर्क पड़ेगा, इससे जो अल्फा आया है यही यूज होगा इन सारों के लिए, ठीक है, उनमें क्या फर्क पड़ेगा, तो ये आ गया आपका लैम्डा फाइनल ये। इससे लैम्डा की वैल्यू इस फॉर्म में लिख लीजिए, वन प्लस माइनस, मतलब ये अगर सेंटर के फॉर्म में लिखा जाए वन और ये रेडियस माइनस वन सेंटर, ये रेडियस थ्री सेंटर, ये रेडियस। तो हम यहाँ सर्कल नहीं बना रहे हैं, बस हम एक आयत के फॉर्म में दिखा दीजिए कि अब ये है one plus minus two point three three three, तो वन अगर ये सेंटर हो गया तो कितना तक जा रहा है, two point three three three, two यहाँ जा रहा है और थ्री तो टोटल कितना हो जाएगा, दो एक तीन, three point three three three, three यहाँ है यहाँ तक, मतलब एक के लिए मैक्सिमम यहाँ तक जा रहा है और minimum one minus two point three three three, तो minus one point three three three, तो यहाँ एक माइनस एक यहाँ है तो यहाँ तक कर दिए, तो ये क्लियर हो गया। ऐसे ही है माइनस टू प्लस माइनस, तो ये तो चूंकि ये नंबर बहुत छोटा है तो माइनस टू में थोड़ा सा अगर प्लस करोगे तो थोड़ा इधर आ गया, ये ऐसे आ गया। और ऐसे लैम्डा इक्वल टू थ्री के लिए फोर प्लस थ्री सेवन तक चला जाएगा। तो ये देखिए इसको ऐसे ऐसे दिखाया गया है इस वाली लाइन से, तिरछी लाइन से, तो चार और तीन सात, तीन चार पाँच छः सात, तो सेवन पॉइंट सिक्स और three minus four point six two तो हो जाएगा वन माइनस वन पॉइंट, इसमें देखिए मुझे कुछ फिगर सही नहीं बना लग रहा है। अगर इसको सिंप्लीफाई करेंगे आप तो क्या आ जाएगा, निगेटिव वाला देखिए three minus four point six two eight nine, तो यह आ जाएगा minus one point six two eight nine, तो ये माइनस जा रहा है, इसका मतलब ये यहाँ कहीं जाएगा, वन माइनस वन तो यहाँ हो गया, तो इसके इधर तक जा रहा है, ठीक है, यहाँ कहीं आएगा, ये और जा रहा है, ये गलत बना हुआ है, ये निगेटिव तक जाएगा, ठीक है, इसको देख लीजिएगा, यहाँ कहीं तक जाएगा। अब मुझे एग्जैक्ट चेक करना पड़ेगा। ये वाला देखिए कितना तक जा रहा है, one minus two point three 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 कितना आएगा, minus one point three three five five, ठीक है, और ये one minus one point six two eight nine, तो ये वाला मतलब और दूर तक जाएगा। तो ये जो ऐसे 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 ऐसे, तो कोई सर्कल भी बना सकते हो, बट सर्कल बनाने से अभी पूरा स्पेस खा जाएगा, कुछ बचेगा नहीं देखने के लिए, बस ऐसे कलर कर दीजिए। तो ये देखिए माइनस, अगर सेंटर माइनस टू है तो ये बन गया, ऐसे आप चाहे तो सर्कल भी बना सकते हो। सेंटर वन है तो इसके लिए ये वाला बनेगा, ये वाला यहाँ से यहाँ तक, ऐसे सेंटर थ्री के लिए ये वाला पूरा सर्कल बनेगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका नई रेंज ये आ गई, नई रेंज ये आ गई। अब देखिए हमने किस पे फोकस किया था, हमने जो रेंज चेंज हुई इस पे कंडीशन लगाया था ना, माइनस टू की माइनस टू की जो पहली रेंज थी इनिशियल में उसको बदला गया है, उससे हमने अल्फा निकाला था, तो और में क्या चेंज आया वो हमने देखा, ठीक है। हाँ एक चीज और देखनी है, मान लो हम अल्फा की वैल्यू चेंज करते जा रहे हैं, जैसे अल्फा की वैल्यू हमने अगर पहले वन लोगे तो ये रहेगा minus two plus minus zero point zero three जो इनिशियल था पहले केस में। अल्फा की वैल्यू वन से छोटी करते करते हमने इतना कर दिया। अब यह है कि इतना भी छोटी मत कर दो, हाँ सॉरी, अल्फा की वैल्यू हमने छोटी कर दिया, कर रहे हैं, ठीक है। इस इतना छोटा करना है, मतलब यहाँ तो चलिए देखिए जो क्वेश्चन में डेटा दिया उस बेस पे आपने सॉल्व कर लिया। ये जो D2 के लिए सर्कल आया है वो और सर्कल से ओवरलैप नहीं होना चाहिए, तो आपका जो क्वेश्चन का फ्रेमिंग ही है वो ऐसा है कि ओवरलैप नहीं हो रहा है और ये हमारे कंडीशन को भी सेटिस्फाई कर रहा है। मतलब एक कंडीशन है, in order to decrease D2 alpha, decrease alpha, alpha की वैल्यू हम कम किए सच that ताकि D2 alpha does not overlap either D1 alpha और D3 alpha. मतलब माइनस टू सेंटर के लिए, मतलब हम जब नए सेंटर नया फ्रेमिंग किए अल्फा की वैल्यू और छोटा करके, तो ये सर्कल और सर्कल से ओवरलैप नहीं होना चाहिए, समझ रहे हो। इस तरह हमें अल्फा की वैल्यू बदलनी है, ओवरलैप हो जाएगा तो वहां गड़बड़ आ जाएगा आपका। तो इस ये कंडीशन है, ये आपको ध्यान रखनी है। बाकी क्वेश्चन में ऐसा ही दिया हुआ था कि ये कंडीशन आपकी सेटिस्फाई हो रही है, तो इस तरह इसको आप एक कंक्लूजन की तरह मान सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आपका यहाँ एंड होता है। Thank you.